Hello friends, welcome to stock market tricks once again. आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पे। सो uh, so आज uh, ये दूसरी वीडियो है मेरी और uh, इस टॉपिक में हम लोग क्या बात करेंगे, हम लोग बात करेंगे एक इंडिकेटर के बारे में जो RSI इंडिकेटर है, जो कि PRICE ACTION इंडिकेटर है और बहुत अच्छा ये सिग्नल्स आपको निकाल के देता है, लेकिन आपको इसको यूज करना आना चाहिए। तो चलिए हम लोग चलते हैं चार्ट की तरफ और मैंने क्या क्या सेटिंग्स बताई हैं, वहाँ पे आपको क्या करना है, क्या चीज़ों को लगाना है वो आप देख लीजिए और फिर समझिए कि मैंने क्या चीज़ें बताई हैं आपको, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखेंगे आप, मैंने RSI 14 लगाई हुई है, इसका सेटिंग देख लेते हैं हम लोग। 14 लगाया है और स्टाइल में आप जाके देखेंगे, आ, मैंने क्या किया है कि एक लाइन लिया है 50 का, 50 का जो लाइन लिया है, मिडल लाइन लिया है और इसका जो कलर मैंने दे दिया है, यहाँ से आप देखेंगे कि हमारा ये कलर ये है, ओके। और आप देखेंगे प्लॉट किया है मैंने ये ब्लैक करके, ब्लैक जो ये है हमारा RSI वो है, और ये जो रेड कलर का है हमारा वो 50 का ये लाइन यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन बना हुआ है, जो कि इस वाले ऑप्शन से हमारा आ जाता है। इसको हम अगर क्लिक करेंगे तो आएगा, इसको क्लिक करेंगे तो लोअर लिमिट आ जाता है। तो ये हम अपर लिमिट में हमने इसको 50 कर दिया, ओके। एंड जो हमने दो और चीज़ें ली हैं वो क्या किया है, 50 का जो है मूविंग एवरेज हमने लिया है क्लोजिंग बेस्ड पे, ये हमारी 15 की, अ, 50 की मूविंग एवरेज है और ये 200 डेज़ की मूविंग एवरेज है, जो कि रेड कलर से यहाँ पे, ब्लैक कलर से डिनोट की गई है, ठीक है। ब्लैक कलर से जो है 200 डेज़ का EMA है और 50 से जो है, वो हमारी रेड कलर की EMA है। तो हमें इसमें करना क्या है, हमें इसमें बाई और सेल सिग्नल कैसे निकालना है, ठीक है। तो होता क्या है कि, बहुत ये RSI में क्या होता है कि RSI का बहुत सारे, ऐसे आपने वीडियोस देखे होंगे जिसमें बताया गया है कि जैसे ही 20 के नीचे जाता है, जो कि इसके लेवल्स पे जाता है, नीचे जाता है, तो एक तरह से क्या हो जाता है ना, 20 के नीचे जाता है तो हम लोग वो देखते हैं कि मार्केट ना एक बॉटम बना चुका है और मार्केट का जो है डीप आ चुका है, हमें वहाँ से बाइंग करनी चाहिए, ठीक है। उसी तरह से जब 80 का इसका एक लेवल आ जाता है तो ओवर बॉट जोन बोला जाता है उसको, मतलब कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बाइंग हो चुकी है, तो यहाँ से मार्केट एक बेयरिश फेज में जा सकता है, ठीक है। लेकिन मेरा जो ये, ये पर्टिकुलर स्ट्रेटजी है RSI वाला, ये ऐसे काम नहीं करता। इसमें होता क्या है कि जब भी 50 के ऊपर अगर ऐसे क्रॉस करके निकल गई ये लाइन ब्लैक वाली जो RSI लाइन है, तो हम एक बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी फाइंड करते हैं। उसी तरह से हमारा 50 का ये क्रॉस करेगा ना, तो हम सेलिंग के लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे, ठीक है। जब भी आप देखो ये 50 का और ये 20 का जो है, अब आज के दिन में ही आप देख लीजिए कि आज क्या हुआ। हम देखिए मार्केट को सेल में देख रहे थे क्योंकि हमारी गैप डाउन ये हुई थी मार्केट ओपन। मैंने ये nifty fifty का चार्ट ओपन किया हुआ है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है। तो इस तरह से जो हमारा RSI भी है नीचे की तरफ है, हमारा जो ये मूविंग एवरेज है इसके नीचे भी कैंडल हमारी आई, तो टू हंड्रेड डेज़ EMA के नीचे ही कैंडल आई हमारी। लेकिन हमारी जो प्रॉपर एंट्री कहाँ बनती है, यहाँ पे देखो 50 को इसने जैसे ही क्रॉस किया यहाँ पे, तो हमने क्या देखा यहाँ पे हमारी जो है ये टू हंड्रेड EMA के ऊपर कैंडल क्लोज हुई है और उसी के हिसाब से यहाँ 50 के ऊपर हमारी कैंडल दोनों को यहाँ पे ब्रेक करके ऊपर चली गई है। और यहाँ पे RSI में भी हमारा सेम सिनेरियो हुआ है, ठीक है। तो इसको भी हम एक और तरीके से कर लेंगे, इसको फिल्टर इस तरीके से हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, क्योंकि हमारा जो ये था, देखिए अब ये जो हमारा कैंडल था वन टू थ्री फोर फाइव, तो हम इसी के हिसाब से अभी ट्रेंड लाइन बनाएंगे अगर हम लाइव मार्केट में रहेंगे तो, क्योंकि हमें तो आगे का पता नहीं कि कौन सा कैंडल कहाँ पे बनने वाला है। तो अगर हम इसी को एक्सपेंड कर दें, थोड़ा बड़ा कर दें, तो आप देखोगे कि दिन भर जो मार्केट है हमारे इसी ट्रेंड लाइन के नियर ही अबाउट घूमती रही और हमारे जो टारगेट्स कहीं ना कहीं बुक हो गए, जो अपर के टारगेट्स थे हमारे, जो कि मैंने अपने telegram चैनल पे भी पोस्ट किया था, ठीक है। सो देखिए मार्केट में लेवल्स पे काम होता है और कैसे काम होता है वो तरीका आपको खोजना पड़ेगा। बहुत सारे इंडिकेटर्स है, बहुत सारा टूल्स है, लेकिन सारे जो है काम नहीं करते हैं, आपको उसको फिल्टर करना आना पड़ेगा। अब देखिए कल के दिन में क्या हुआ मार्केट हमारा, आप देखेंगे कि देखिए 200 मूविंग एवरेज क्या होता है, 200 मूविंग एवरेज 15 मिनट में ये क्या काम करेगा, ये काम करेगा जब भी 200 मूविंग एवरेज जो है उसके ऊपर मार्केट है, मतलब उसके ऊपर कैंडल्स बन रही है 15 मिनट में। देखिए हम intraday की बात कर रहे हैं तो मैंने जो ये वीडियो बनाई है intraday के पर्पज़ से बनाई है कि आपको intraday में कहाँ कहाँ अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो अभी देखिए 200 का मूविंग एवरेज क्या काम करेगा, जब भी इसके ऊपर कैंडल्स बनती रहेंगी तो हम समझेंगे कि एक जो intraday में है ये हमें अप ट्रेंड दिखा रहा है, अप मूव दिखा रहा है, तो ये मार्केट जो है कहीं ना कहीं एक अप में रहने वाली है, मतलब बुल रहने वाली, बुलिश रहने वाली है। तो उसको हम फिल्टर करेंगे कहाँ से, ये देखिए हम मैंने जो ये 14 का जो RSI लगाया हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पे इसने इसको क्रॉस किया, ठीक है, यहाँ पे इसने इसको क्रॉस किया 50 को, और ये हमारा ये जो रेड वाला जो है ना, हमारा रेड वाला जो है 50 का मूविंग एवरेज है, और ये 200 वाला जो हमारा है वो ब्लैक है। तो जब भी इस तरह से आपको कॉम्बिनेशन दिखाई दे, मतलब दोनों मूविंग एवरेज के अगर ये ऊपर चल रहा हो तब तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग जोन रहता है। और यहाँ पे आप देखोगे कि ये 200 डेज के ऊपर ये कैंडल इसने क्लोजिंग दी, ठीक है, यहाँ पे देखिए 200 डेज के EMA के ऊपर छोटा सा कैंडल क्लोजिंग हुआ। तो कभी भी आपको एंट्री जब कभी करनी है कि जहाँ पे आप देखिएगा कि छोटे कैंडल्स, छोटे कैंडल्स पे आपको एंट्री करनी है, ठीक है। अब मैं आपको एक बार पीछे से पूरे ट्रेड्स दिखा देता हूँ कैसे क्या हुआ। ये तो आज का ट्रेड हो गया जो कि मैंने बताया। तो आपको कहाँ एंट्री करनी थी, जो छोटा वाला कैंडल होता है यहाँ पे, इस छोटे कैंडल पे कहीं ना कहीं आपको एंट्री करनी होती, ठीक है। अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस हमारा बड़ा हो जाता, तो थोड़ा सा हम वेट करते, मार्केट को थोड़ा सा और स्टेबल होने देते। तो हुआ क्या कि यहाँ पे एक रेड कैंडल हमारा बना, तो अगर हम इस कैंडल पे अगर लेते मार्केट को तो फिर भी हमें स्टॉप लॉस यहाँ पे देना पड़ता।
अगर हम इसको लेते, इस छोटे कैंडल्स पे लेते तो हमको इसके स्विंग के लो के आसपास लेना पड़ता है यहाँ पे स्टॉप लॉस। तो यहाँ पे थोड़ा स्टॉप लॉस बढ़ा था, लेकिन मूव भी आप, मूव भी आपको यहाँ पे ज़्यादा मिला है, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे कि nine one nine one nine zero eight five है, तो नाइन वन डबल जीरो के आसपास भी अगर एंट्री कर दे आप तो एक सौ पॉइंट का यहाँ पे आपको मूव इसने दिया। अब कल वाले दिन क्या हुआ कि आप देखिएगा मार्केट गैप डाउन ओपन हुई यहाँ पे, और इसने क्या किया 200 डेज़ के नीचे जो है यहाँ पे लाइक क्लोजिंग की, लेकिन क्या हुआ कि प्रॉपर इस तरह से कैंडल बनी हमारी, मतलब बीच में बनी ये, कोई क्लोजिंग ना नीचे ना ऊपर, बीच में बनी। फिर दूसरा कैंडल हमारा बीच में बना, फिर उसी तरह से क्या हुआ कि एक तरह से सपोर्ट की तरह काम कर रहा था। जैसे ही यहाँ पे ब्रेक हुआ इस कैंडल ने यहाँ पे इसको क्लोजिंग दी नीचे की तरफ, ठीक है, तो नीचे की तरफ क्लोजिंग दी और एक छोटा सा कैंडल भी था हमारा, और RSI भी हमारा कहीं ना कहीं 50 के नीचे यहाँ पे था। आप देखिएगा यहाँ पे तो 50 के नीचे है ये, ओके, 50 के नीचे ही था, और ये जो मार्केट है नीचे ही, नीचे की तरह ही गिरी उसी तरह से, और हम एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करके इसको थोड़ा हम वेरीफाई कर लेंगे, मतलब इस तरह से हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। तो जैसे देखिए छोटा मूव के लिए हमें छोटा ट्रेंड लाइन चाहिए होगा, बड़े मूव के लिए हमें बड़ा ट्रेंड लाइन बड़े टाइम फ्रेम पे, तो इस तरह से काम होगा, ठीक है। अब इस तरह से अगर हम यहाँ से जाते हैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना, तो आप देखोगे कि मैंने यहाँ से ट्रेंड लाइन ऐसे करके ड्रॉ कर दी, ठीक है। तो मतलब मार्केट अगर गिरेगी, अगर इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करना होगा तो कैंडल यहाँ आएगी, फिर ऐसे बनाएगी, फिर ऐसे बनाएगी, फिर यहाँ पे बनाएगी, फिर यहाँ से बाउंस बैक करेगी। तो ट्रेंड लाइन का ये महत्व है, इंपॉर्टेंस है, ये एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम करता है, ठीक है। तो अब हम पीछे वाले दिन में चलते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा जो ये 200 डेज़ का EMA है, मार्केट यहाँ तो गिरी, कैंडल भी हमारे इसके नीचे क्लोजिंग हुई, ठीक है, यहाँ पे कैंडल्स भी हमारा नीचे यहाँ पे गिरा ये हमारा, ठीक है, यहाँ पे कैंडल्स नीचे गिरा और एक बड़ा कैंडल यहाँ पे हमारा बना। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा नीचे भी ये फिफ्टी को क्रॉस कर चुका था। तो ये कैसा हुआ, देखिए हुआ क्या कि हमने अगर यहाँ पे बाई में एंट्री की होती लाइक ये सब देख के कि ये तो 200 के ऊपर है, ये 50 के ऊपर है, तो हमें यहाँ पे एंट्री कर लेनी चाहिए थी। तो आपको यहाँ पे कभी एंट्री नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि आपको जब भी देखना है कि मूविंग एवरेज से कैंडल बहुत अगर दूर पे हो, इस तरह से दूरी बना के हो, तो कभी भी आपको एंट्री नहीं लेनी है। आपको हमेशा पास में देखना है, मतलब आपको नियर कैंडल्स पे देखना है, जो EMA के पास एकदम हो, या तो 200 के पास हो या तो 50 के आसपास हो, और हमें वेरीफाई करना है ट्रेंड लाइन से और RSI से वेरीफाई करना है। अब जैसे मैंने यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ की, आप देखिएगा यहाँ पे कि इस तरह से ट्रेंड लाइन जो है हमारा जा रहा है, ओके, यहाँ पे ट्रेंड लाइन ऐसे गया। एक सेकेंड, मेरा जो RSI है कहाँ चला गया, क्या क्लिक कर दिया मैंने, एक सेकेंड मैं RSI लगा लेता हूँ, पता नहीं मेरा RSI लाइक मैंने क्लिक कर दिया कहीं पे तो ये मेरा गायब हो गया। तो लगाने का मैं एक बार तरीका भी आपको सिखा देता हूँ। ये देखिए RSI हमारा है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, और मैंने यहाँ पे लगा दिया और अच्छा ये तो आ गया मेरा, ठीक है, आ गया, ठीक है। तो आपको ट्रेंड लाइन से भी वेरीफाई करना है और इस तरह से जब भी 50 के ऊपर रहेगा, 50 के ऊपर रहेगा और हमारा इस तरह से क्रॉसओवर आ जाएगा तो आपको एंट्री कहाँ करनी है, इसके आसपास कहीं ना कहीं, मतलब मूविंग एवरेज के आसपास कैंडल का अगर फॉर्मेशन हो तो बहुत ही अच्छी बात होती है, मतलब वहाँ पे एंट्री बनेगी तो आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा बहुत कम रहेगा और आपको जो रिस्क है बहुत ही कम उठाना पड़ेगा। तो आप पहले इसको paper trade कीजिए और फिर बातों को समझिए और आप कम से कम चार पाँच दस Stocks पे इस स्ट्रेटजी को बना के देखिए। देखिए यहाँ पे भी क्या हुआ, इसमें भी क्या हुआ, 50 के नीचे गया ये हमारा और 200 के नीचे कैंडल्स, कैंडल ने क्लोजिंग दी, ठीक है, कैंडल ने क्लोजिंग दी। अगर हम इस पे एंट्री करते हैं तो हमारा जो स्टॉप लॉस होता है यहाँ पे हो जाता है, मतलब यहाँ पे थोड़ा हमें रिस्क ज़्यादा उठाना पड़ता। तो उसको वेरीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, हम एक जो है ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरह से। अब देखो यहाँ पे ऐसे ट्रेंड लाइन जो हमारी फॉर्मेशन हो रही है, फॉर्म हो रही है, ठीक है। तो आपको जो है ऐसे ही करना है, आ, सारी चीज़ों को मिला के देखना है, मैच करके देखना है। अब इस वाले दिन क्या हुआ मैं ये भी बता देता हूँ आपको। अब देखिए यहाँ पे 50 के ऊपर गया ये, 50 के ऊपर गया ये, और ये हमारा क्या हुआ, कैंडल नीचे बन रही थी, कैंडल्स जो है हमारी नीचे क्लोजिंग दे रही थी और इस एक ग्रीन कैंडल ने यहाँ पे हमें एक कंफर्मेशन दिया, यहाँ पे कंफर्मेशन दिया कि जो यहाँ पे है मार्केट थोड़ी ऊपर जा सकती है और RSI भी जो हमारा 50 के ऊपर चला गया था, तो और ऊपर से 200 का जो ये हमारा एक मूविंग एवरेज था। तो जब भी ये इस तरह से मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ हो, मतलब नीचे अगर हो 200 का तो वो बाई में रहता है, अगर ऊपर हो तो वो एक सेलिंग का अपॉर्चुनिटी होता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि अगर हम यहाँ पे एंट्री करते, अगर यहाँ पे एंट्री करते हैं तो ये देखते हैं कि क्या देखते हैं, हम ये देखते हैं कि हमारा जो RSI है ये हमारा 50 के ऊपर रहना चाहिए। तो 50 के अगर ऊपर रहता हमारा तो हमें एंट्री करनी थी, लेकिन हमें ये भी एक कंडीशन देखना है कि हमारा जो 200 का मूविंग एवरेज है वो ऊपर है, मतलब ये क्या है, ये अपॉर्चुनिटी हो गई सेलिंग की, तो यहाँ पे बाई नहीं बन आ, करना बनता था। लेकिन अगर यहाँ पे अगर आप बाई कर लेते फिर भी आप जो है प्रॉफिट में थोड़ा बहुत रहते, ठीक है। अब किसी दिन ऐसा नहीं है कि ये जो है इंडिकेटर ने आपको फॉल्स सिग्नल दिया है, लेकिन यही है कि आपको ये सब सारा कुछ लाइव में करके देखना पड़ेगा, चीज़ों को समझना पड़ेगा। और कभी भी अगर आपको एंट्री लेनी होगी तो कहाँ लेंगे आप, इस तरीके से जब कैंडल फॉर्मेशन हो रही हो, ठीक है, इस तरीके से कैंडल फॉर्मेशन हो रही हो। और एक, एक टिप और भी मैं आपको देना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, इस दिन आप समझिए क्या हुआ कि मार्केट जो है यहाँ पे दो दो सौ का जो मूविंग एवरेज है हमारा ये ये देखिए ऊपर की तरफ था, और इस दिन जो है हमारा ये जो हमारा 50 का मूविंग एवरेज था वो नीचे की तरफ था, ठीक है। तो इस सिनेरियो में क्या हुआ कि हमें बस सेलिंग के लिए अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि हमारा इस वाले ने वेरीफाई किया RSI ने कि बाई करना चाहिए हमें, और यहाँ पे कैंडल ऊपर क्लोजिंग हुई और छोटे-छोटे कैंडल्स बन रहे थे। तो हमें इसको वेरीफाई करने के लिए क्या करना पड़ता, इसको वेरीफाई करने के लिए हमें एक तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन प्रॉपर बनाना होता। मान लो कि सर आप यहाँ पे लाइक देखिए यहाँ पे जो कैंडल्स फॉर्म हो रही है, तो इसके हिसाब से हम इसको छोटे-छोटे जो कैंडल्स है इसके विक को मिलाते हुए एक तरह से हमारी ट्रेंड लाइन यहाँ पे फॉर्म होती, ठीक है। मान लीजिए सर आपने यहाँ पे एंट्री ली होती, यहाँ पे आपने एंट्री ली होती, कैंडल ऊपर हमारी क्लोजिंग हुई इस छोटे कैंडल पे, तो आपको जो स्टॉप लॉस है छोटा देना पड़ता है यहाँ पे। अगर आप इसको देखिए तो ये कहीं ना कहीं प्राइस ये जो है हमारा सेवन नाइन टू फाइव के आसपास है, और इसका जो लो है, एक सेकेंड, यहाँ पे अगर एंट्री ली होती आपने तो जो इसका स्विंग लो है वो आपका स्टॉप लॉस की तरह काम करता। तो सर देखिए मार्केट में रिस्क भी है तभी रिवार्ड आपको मिलता है, तो ये दिन तो हमारा मिस हो जाता अगर हम इस चीज़ को देखते तो हमारा प्रॉफिट टारगेट कहाँ पे रहता है। तो जो हमारा टारगेट रहता है ना, देखिए अब 200 का जो मूविंग एवरेज है वो एक तरह से इसको रेजिस्टेंस की तरह इसमें काम करेगा, ठीक है। तो रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा तो हमारी प्रॉफिट टेकन कहाँ रहेगी, यहाँ पे रहेगी, ठीक है। किसी किसी दिन जो है हमारा उल्टा भी जो ऐसा सिनेरियो आ जाता है तो उस दिन भी हमें ये चीज़ देखना पड़ेगा, तो हम RSI से वो कंफर्म कर लेंगे कि क्या चीज़ें हो रही है, क्योंकि शॉर्ट ट्रेंड जो होगा ना, शॉर्ट ट्रेंड जो होगा, शॉर्ट ट्रेंड, तो वो जो है हमारा वेरीफाई नहीं हो पाएगा और वो हमको मिलेगा नहीं, तो वो हमको फ़िल्टर करना पड़ेगा सर, ऐसे नहीं होगा मार्केट में काम। अब इस दिन देखिए आप क्या हुआ कि 50 के ऊपर यहाँ, यहाँ पे गया और 50 के ऊपर तो गया, 50 के ऊपर तो गया ये हमारा, लेकिन जो कैंडल्स जो है क्लोजिंग यहाँ पे आने लगी और कैंडल्स जो क्लोजिंग हमारी हुई है तो उसको भी वेरीफाई एक बार हम कर लेते हैं। यहाँ पे क्या हुआ कि हमने यहाँ पे एक ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, तो देखिए हमारा जो ट्रेंड लाइन है ये फॉलो नहीं हो रहा है, यहाँ पे फॉलो नहीं हो रहा है। और आप देखिए यहाँ पे कि जो कैंडल्स जो है प्रॉपर क्लोजिंग नहीं हो रही है और सही से सही तरीके से क्लोजिंग नहीं हो रही है, और हमारा जो 200 का मूविंग एवरेज बहुत काफ़ी ऊपर था ये हमारा, और यहाँ पे क्लियर इसलिए नहीं हो रहा ना कि यहाँ पे छोटे-छोटे कैंडल्स जो हैं, ज़्यादा जो कैंडल्स यहाँ पे है रेड बन रहे हैं, रेड बन रहे हैं। और जो इसका विक है, आप देखिए इस कैंडल का जो विक है कितना बड़ा था ये, कितना बड़ा था ये, मतलब ये जो है इस कैंडल ने ऊपर जाने की कोशिश की इसने, लेकिन सेलर का प्रेशर इतना था कि सेलर ने इसको खींच के यहाँ पे ला दिया। तो ये क्या बन जाएगा हमारा एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा, जो ये जो एरिया है हमारा एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। तो मान लीजिए कि आपने यहाँ पे एंट्री ले ली होती इसको देख के, तो जो आपका ये स्टॉप लॉस जो रहता ना, हम्म। तो आपका जो स्टॉप लॉस रहता यहाँ पे लाइक यहाँ पे अगर एंट्री ले ली होती इस छोटे छोटे कैंडल्स पे तो आपका जो स्टॉप लॉस रहता आ, ये स्विंग लो रहता ये स्विंग लो रहता और आपको यहाँ पे क्या देखना होता ना कि हमारा जो ट्रेंड लाइन है फॉलो हो रहा है कि नहीं तो ये तो इस वाले कैंडल ने ही इसको क्रॉस कर दिया तो आपको इमीडिएटली जो आपकी पोजीशन है क्लोज कर देनी है, ठीक है। आपको बैठे नहीं रहना है, स्टॉप लॉस लगेंगे तभी आपको जो क्या रहेगा ना कि आपको समझ में आएगा कि हाँ सारे दिन जो है स्ट्रेटेजी सारे इंडिकेटर्स काम नहीं करते हैं, किसी किसी दिन आपको फेक सिग्नल्स भी देंगे, लेकिन आउट ऑफ टेन आपको जो है छः सात टाइम आपको क्या है प्रॉफिटेबल बना के रखेंगे ये, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि सारे इंडिकेटर्स आपको सही चीज़ें बताते हैं, सही थिंग बताते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कुछ काम नहीं करता MARKET में, काम करता है, लेकिन बेसिकली आपको वही है कि paper trade करना पड़ेगा, लाइव में ट्रेड्स निकालने पड़ेंगे, ठीक है। आप देखिए ये कितना अच्छा इसने ट्रेड दिया यहाँ पे, ये फिफ्टी के नीचे है हमारा, ये फिफ्टी के नीचे हमारा है, और देखिए कितना अच्छा फॉल हुआ, और कभी भी जो है ये फिफ्टी के ऊपर नहीं गया, ये यहाँ थोड़ा बहुत निकला भी फिफ्टी के ऊपर, तो ये इस तरह से हमने यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया और हमने इसको देखा यहाँ पे, तो इस तरीके से ये यहाँ तक गया MARKET, ठीक है। तो अगर एंट्री इसमें बनती हमारी तो कहीं ना कहीं इस कैंडल पे यहाँ पे बनती, इस कैंडल पे इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो हमारा फिफ्टी का जो मूविंग एवरेज है एक तरह से यहाँ छोटे कैंडल्स बने और इस पे ना यहाँ पे ऊपर इसने क्लोजिंग दी और एक रेजिस्टेंस जो हमारा यहाँ पे दो सौ का बन रहा था, ठीक है। तो जो टारगेट्स आए थोड़े बहुत या फिर प्रॉफिट आए, आपको दिख रहा है कि हाँ मेरे ट्रेडिंग में, ट्रेडिंग टर्मिनल में मुझे कुछ प्रॉफिट्स भी दिखाई दे रहे हैं, तो आप क्यों ना उसको बुक कर ले, आप किसके लिए वेट कर रहे करोगे। तो फिर आप जो है वो प्रॉफिट वहाँ से उसको क्लोज कीजिए। जब आपको इतना क्लियर नहीं हो पा रहा है कोई भी चीज़ तो फिर आप मत बैठे रहिए ये, ठीक है। तो सर चीज़ों को समझिए आप, तभी आप ट्रेडिंग कर पाएंगे, अदरवाइज़ ट्रेडिंग जो है नहीं हो पाएगी। जब भी देखिए ऐसा जब हो रहा है हमारा फिफ्टी के ऊपर जा रहा है ये, तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट्स हमें मिल रहा है, लेकिन जो मेजर ट्रेंड है जो टू हंड्रेड ई एम ए जो हमारा है वो नीचे की साइड में है, नीचे की साइड में है। तो हमें क्या होंगे ना, देखिए जो मेजर ट्रेंड रहता है ना उसके हिसाब से अगर ट्रेंड में हम जाएँ तो वो ज़्यादा वहाँ पे बेनिफिशियल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो तो टू हंड्रेड ई एम ए हमारा ऊपर है और फिफ्टी नीचे है, फिफ्टी नीचे है। कैंडल इस वाले कैंडल ने जो है बड़ी यहाँ पे क्लोजिंग दी, यहाँ पे क्लोजिंग तो दी और उसी के जैसे हमारे फिफ्टी के ऊपर था ये हमारा। तो आपको क्या करना है कि आज ये देखिए नाइन फिफ्टीन का कैंडल था, तो इसका जो हाई है हमारा, जो हमारा स्विंग इमीडिएट स्विंग हाई जो है जो इमीडिएट हमारा स्विंग हाई है, यहाँ पे देखिए double one four three five, तो यहाँ पे double one four three five जो है हमारा आ, कम से कम ये इसको क्रॉस हो जाने दीजिए एक बार, तो एक तरह से वो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड हो गया। मतलब ट्रेंड को अगर चेंज होना है तो कम से कम जो इमीडिएट उसका जो स्विंग हाई है उसको एक बार वो ब्रेक करके ऊपर चला जाए ना, तो वहाँ पे जो पोजीशंस है ऐड होने लगती है ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये ऊपर नहीं गया। और एक बात और, यहाँ पे हम एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करके देख लेंगे कि क्या चीज़ें यहाँ पे हो रही है। आप देखेंगे कि ट्रेंड लाइन भी हमारा यहाँ पे फॉलो नहीं हुआ है अच्छी तरीके से, ठीक है, ओके। तो मेजर जो ट्रेंड है हमारा यहाँ पे बेरिश का था। सो इस तरह से आपको चीज़ों को फ़िल्टर करना पड़ेगा, चार्ट को देखना पड़ेगा, तभी आप जो है प्रॉपर सही तरीके से काम कर पाएंगे market में, ठीक है। ये हमने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ठीक है। देखिए हमने ना पहले के कैंडल्स को लेके यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, तो पहले के कैंडल से भी अगर हम इसको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं ऐसे, तो ये हमारा कहीं ना कहीं ऐसे यहीं से जाता। ऐसा नहीं कि कैंडल जब आगे का फॉर्म हो गया तो मैं ये ले रहा हूँ, ऐसा नहीं है, पिछले कैंडल से भी हमारा ये फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे हमारी ये क्लोजिंग 50 के ऊपर इसने दिया, लेकिन हमारी एंट्री कहाँ पे बनती, यहाँ पे बनती, ठीक है, यहाँ पे बनती इसीलिए क्योंकि देखिए ये जो हमारा आ, एक यहाँ पे इसका जो स्विंग हाई था, ये जो इसका हाई बना ना, ये इस कैंडल का जो हाई बना ग्यारह दो सौ सत्तर, ठीक है, और यहाँ पे देखिए आप इसका जो हाई है ग्यारह दो सौ सत्तर के आसपास ही है। तो क्या होता है, स्विंग हाई के आसपास जो है ट्रेड्स निकालना सही रहता है, क्योंकि एक उसका ब्रेकआउट हो जाता है तो उसको एक पॉजिटिव हम साइन बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं ये 200 के आसपास गया और फिर जो है market वहाँ से मूव हुई है। तो देखिए प्रॉफिट निकालना आपके हाथ में है, टारगेट्स आपको एक परसेंट चाहिए कि दो परसेंट चाहिए, तो उसके हिसाब से काम करना पड़ेगा सर आपको। 15 मिनट में जो है क्या होता है कि आपको ट्रेड्स मिलेंगे, छोटे ट्रेड्स मिलेंगे, प्रॉफिट्स भी मिलेगी, लेकिन आपको बुक करना होगा। कभी-कभी आपको मेजर ट्रेंड मिलेगा इस तरीके से। आप देखो इस दिन क्या हुआ कि टू हंड्रेड ई एम ए जो हमारा है बहुत ऊपर था और market हमारी गैप डाउन ओपन हुई, ये हमारा नीचे था और देखिए कितना अच्छा ये नीचे गिरा है उस दिन। तो अगर कोई रिस्क लेना चाहता है, देखिए market में रिस्क भी है लेकिन उसके तरह से रिवार्ड भी है। देखिए इस दिन अगर कोई रिस्क लेना चाहता तो इस कैंडल के नीचे सेल करता, ठीक है, इस कैंडल के नीचे सेल करता है। क्यों? क्योंकि जो हमारा फिफ्टी का जो ई एम ए है काफ़ी ऊपर है, तो कोई हमारी एंट्री नहीं बनती है। हमने कभी भी बोला है हमारे वीडियो में क्या कि जब भी कोई ई एम ए हो उसके आसपास जो एंट्री बनती है वो परफेक्ट एंट्री होती है, छोटी कैंडल्स पे एंट्री होनी चाहिए। तो आपको क्या करना है कि ये जो बड़ी कैंडल बनी इसके लो पे आपको एंट्री करनी थी।
तो इसका जो लो प्राइस रहता उस पर आपको एंट्री करनी होती। तो आप देखिए कि कितना अच्छा वहाँ से भी आपको मूव मिला है और ये कभी भी जो है फिफ्टी के ऊपर नहीं गया है, ठीक है। तो आप सब चीज़ों को समझिए, एक्सप्लोर कीजिए, बहुत सारी चीज़ें जो है इस चैनल पे आने वाली है, सारी कुछ फ्री है, कोई मेरा आ, कोई पैसा देना नहीं है आप लोगों को और कोई भी टूल के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। लर्निंग कीजिए सबसे पहले, तभी जो है आपको प्रॉपर एक आइडिया मिल पाएगा। चीज़ों को समझिए, ट्रेंड लाइन ड्रॉ कीजिए और एक्सप्लोर कीजिए चीज़ों को, चार्ट्स को एनालाइज कीजिए हायर टाइम फ्रेम में, छोटे टाइम फ्रेम में। अगर हमें इसमें स्विंग ट्रेड निकालना होता, ठीक है, तो मैं इसका जो टाइम फ्रेम है थोड़ा बड़ा कर देता। वन आवर में गए, एक घंटे में गया और क्या हुआ, ये देखिए यहाँ पे किसी ने एंट्री किया होता है इस छोटे वाले कैंडल पे, तो कहीं ना कहीं 200 का जो मूविंग एवरेज था एक घंटे में, ये हमारा एक रेजिस्टेंस जोन की तरह काम कर रहा था, ठीक है। मैंने जो है अपने वीडियो में आपको पहले भी बताया है दो तीन दिनों से भी कि ऐसा ये काम करता है। तो यहाँ से इसने क्लोजिंग दी 50 को, तो हमारा जो टारगेट है कहीं ना कहीं इसके आसपास रहता। तो आप देखोगे 50 के ऊपर यहाँ पे निकला और ये कितने अच्छे ये स्विंग ट्रेड्स में हमारा ये बना यहाँ पे प्रॉफिट, ठीक है। और और ट्रेंड लाइन भी हम एक ड्रॉ करके यहाँ पे देख लेंगे कि हाँ सही से ये वेरी कर रहा है कि नहीं, ये हो रहा है कि नहीं। लेकिन मैं तो यही बोलूँगा कि अभी मार्केट इतनी वोलेटाइल है काम करने के लिए, ओवरनाइट क्या क्या हो जाता है, कैसी कैसी न्यूज आ जाती है, इसीलिए आप जो है INTRADAY ही ट्रेड कीजिए। कुछ अगर ट्रेड्स निकले तो आप कीजिए, अदरवाइज नहीं कीजिए। कोई भी पोजीशन होल्डिंग में मत रखिए, ये मेरा मानना है। आप लोगों को जैसे करना है आप लोग कर सकते हैं। सो चीज़ों को एक्सप्लोर कीजिए और चीज़ों को सीखिए। अगर मैं इसी को फिफ्टीन फाइव मिनट में ले जाऊँ तो और भी छोटे हमको सिग्नल मिलेंगे और आ, वहाँ पे भी सिग्नल मिलेंगे, ठीक है। लेकिन वहाँ पे थोड़े बहुत फेक सिग्नल्स मिलेंगे हमको। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे भी सिग्नल मिला, यहाँ पे 50 के ऊपर यहीं पे जा चुका था, ये इस कैंडल पे ही जा चुका था और ये इतना बड़ा मूव मिला आपको इस तरीके से, ठीक है। और तो फाइव मिनट का टाइम फ्रेम इसीलिए नहीं यूज करना चाहिए क्योंकि वहाँ पे थोड़े ज़्यादा फेक सिग्नल मिलेंगे, तो इसीलिए फिफ्टीन मिनट ठीक है INTRADAY के लिए। इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में आप इसको पहले बैक टेस्ट कीजिए, चीज़ों को समझिए मैंने क्या क्या चीज़ें बताई हैं, फिर आप जो है लाइव में बैठिएगा। मैंने आपने सारी वीडियो में बताया है कि आपको ना पहले लाइव ट्रेड करना पड़ेगा, नहीं क्योंकि लाइव ट्रेड करने में आप जो है ज़्यादा लॉस कर पाएंगे, क्योंकि आपको जैसे ही कोई इंडिकेटर मिलता है आप लोग ब्लाइंडली विश्वास कर जाते हैं कि हाँ ये सही में काम करता है। तो चीज़ों को टेस्ट करने के लिए परफेक्ट चीज़ क्या होती है, लाइव मार्केट। लाइव मार्केट में सारी जो वैल्यू है, सारी इंडिकेटर्स की सेटिंग है आप करके रखिए। जैसे ही मार्केट ओपन होती है आप चीज़ों को समझिए, एक्सप्लोर कीजिए, तो फिर जो है कुछ हो पाएगा। ये मुझे लगता है कि ऐसा हो सकता है अगर आप जो है इसको लाइव में टेस्ट कीजिएगा और चीज़ों को समझिएगा सर, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिए और हमें बताइए अगर आपको कुछ डाउट है। और PRICE ACTION की वीडियो ऐसे ही आती रहेंगी, कुछ कुछ नए नए चीज़ें जो है मुझे लगता है कि मुझे आपको बताना चाहिए जो कि आपकी हेल्प करे, तो आप जो है ऐसे चीज़ों को समझते रहिए, ठीक है। सो फिर मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद और आप एक्सप्लोर करते रहिए चीज़ें ऐसे ही।